आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बाईलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ पहला दिया है हमें तो हमें यहां पर क्या पूछा है हमारे जो फ्रॉप होते हैं हमारे humans से कैसे different होते हैं हमारे humans से ठीक है वो हमें बताना है इन चार options में से पहला option हम यह आपे दिया हुए है nucleated red blood cells तो यह हमारा option सही है क्योंकि जो हमारे frogs होते हैं क्या होते हैं हमारे जो frogs होते हैं उनकी जो RBCs होती है red blood cells जो हमारी frog की होती है उसमें nucleus present होता है क्या present होता है nucleus उनमें present होता है मतलब वो nucleated nucleated RBCs होती है हमारे frogs की ठीक है यह oval shape की होती है क्या होती है oval shape की होती है और यह by convex होती है और इनके पास hemoglobin भी present होता है hemoglobin भी hemoglobin भी present होता है हमारे किसके frog की RBCs में यह सब features होते हैं हमारी frog की RBCs की तो यह distinct हो गया क्योंकि जो हमारे human की RBC होती है उसमें nucleus absent होता है तो हमारा option A यहां पे सही है option B कह रहा है thyroid as a less parathyroid gland में तो यह हमारा option गलत है C कहा रहा है paired cerebral hemisphere यह भी गलत है कोई एक दूसरे को दोनों में present होता है यह ऐसा नहीं कि frog में present होता है और human में तो कोई difference create नहीं कर रहा hepatic portal system यह भी हमारे दोनों में present होता है तो option B यहां पे गलत हो जाता है तो option A जो की कह रहा है जो हमारे frogs होते है उनकी RBC में nucleus present होता है यह वाला हमारा option सही है क्योंकि हमारे humans में present नहीं हो रहा तो इस सभीके से हमारे frogs और human एक दूसरे से differ कर रहे है तो हमारे correct answer यहां पे क्या हो जाएगा option A यहां पे हमारा correct answer है प्लासिक स्ट्वेल से लेके NEET IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही राउनलोड करे डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट आट 400 400 चार्स उपर